दोस्तों, Ministry Of Railway की तरफ से 2 जुलाई के डेट में एक OFFICIAL सर्कुलर जारी किए गए थे, जिसके तहत रेलवे की वैकेंसीज को, रेलवे की पोस्ट को रिव्यू करके 50% वैकेंसी को फ्रीज करने की बात कही जा रही थी और सरेंडर करने की बात कही जा रही थी, जिसको लेके काफी ज्यादा रेलवे के कैंडिडेट परेशान थे, चिंतित थे। उसी के रिगार्डिंग फ्रेंड्स अभी रेलवे की तरफ से OFFICIAL जवाब आ चुके हैं। Ministry Of Railway की तरफ से OFFICIAL अपडेट जारी कर दिया गया है। तो आइए फ्रेंड्स अपडेट को देखते हैं और जानते हैं कि क्या आरआरबी, एनटीपीसी और आरआरसी ग्रुप डी की वैकेंसी डिक्रीज होगी, घटेगी या फिर नहीं घटेगी। इससे पहले जो लोग चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिएगा पल पल की अपडेट के लिए। देखिए Ministry Of Railway की तरफ से यहाँ पे जारी किए गए हैं और कई कैंडिडेट के यहाँ पे सवाल थे कि क्या एनटीपीसी या फिर ग्रुप डी की जो भर्तियां नई वाली है उसमें वैकेंसी कम होगी या फिर नहीं होगी। तो देखिए इनका जवाब इन्होंने दिया है। All ongoing recruitments drive for selection against different category of post will continue as usual. यानी दोस्तों जितने भी ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट आपके चल रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के पोस्ट के लिए, चाहे आपका एएलपी टेक्नीशियन पोस्ट हो गया, चाहे आपका जूनियर इंजीनियर का पोस्ट हो गया, चाहे दोस्तों मिनिस्टेरियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी का हो गया, चाहे दोस्तों आपका एनटीपीसी का पोस्ट हो गया, चाहे आपका ग्रुप डी का 1 लाख का पोस्ट हो गया, ये सारे पोस्ट दोस्तों जो ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट चल रहे हैं वो एज यूजुअल आपके कंटिन्यू चलते रहेंगे, इसमें कोई भी इसका प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। तो बहुत बड़ी अपडेट आपके लिए है फ्रेंड्स। काफी ज्यादा कैंडिडेट इसके रिगार्डिंग चिंतित है कि क्या यहाँ पे वैकेंसी डिक्रीज होगी या फिर नहीं होगी। तो Ministry Of Railway की तरफ से अपडेट जारी कर दिए गए हैं, कोई भी आपकी वैकेंसी डिक्रीज के बारे में यहाँ पे मेंशन नहीं है। जो आपकी वैकेंसी है इसकी वो ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट जो है वो आपकी चलती रहेगी। क्या है कि जो ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट है एनटीपीसी की हो, ग्रुप डी की, एलपी टेक्नीशियन, जेई की, वो सारी एज यूजुअल दोस्तों आपके कंटिन्यूअस चलते रहेंगे। तो घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आप लोग जरूर शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।